अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे Potato Popcorn. तो इसके लिए मैंने यहाँ पे दो आलू ले लिया है और अच्छे से छील कर पानी में डाल दिया है। अब एक ग्रेटर ले लिया है मैंने और इससे मैं आलूओं को ग्रेट कर लिया है। जब आलू अच्छे से ग्रेट हो जाए ना, तब आपको पानी डालकर तीन से चार बार आलूओं को धो लेना है ताकि जो स्टार्च है कम्प्लीटली निकल जाए। देखिए अब आलू एकदम वाइट लग रहा है तो इसे ज़्यादा और नहीं धोना है। अब हम आलू में नमक डालेंगे और इसे मिक्स करके दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि आलू से सारा पानी रिलीज़ हो जाए। मैंने यहाँ आठ से दस काली मिर्च ली है, उसे हल्का सा दरदरा कूट लिया है। अब देखिए आलू से अच्छा पानी निकल गया है। अब क्या करना, हाथों से दबाते हुए सारा पानी निकाल लेना है। देखिए आलू के लच्छे एकदम ड्राई हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डाले हैं, साथ ही कुटी हुई काली मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने मिक्स्ड हर्ब डाला है, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा चॉप्ड किया हुआ अदरक। और बाइंडिंग के लिए दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड किया है। अब थोड़ा थोड़ा करके मिक्सचर ले और हल्के हल्के हाथों से थोड़ा थोड़ा राउंड कर ले। तेल अच्छे से गर्म हो गया है यहाँ पे, तो सारे आलू के बॉल्स को डाल दिया है। इसे ना मीडियम टू लो फ्लेम करके फ्राई कर लेना है। एक बार फ्राई करने में आपको चार से पाँच मिनट लग जाएंगे और ये अच्छे से क्रिस्प हो जाते हैं। बहुत ही इजी रेसिपी है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। कैसे लगे मेरा रेसिपी कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ।